हेलो फ्रेंड्स, राम राम सभी को। कैसे हो आप सब? उम्मीद करती हूँ सभी बहुत ही ज़्यादा अच्छे होंगे और हम सब भी ठीक हैं। स्वागत है आपका फिर से एक नए ब्लॉग में और आज चार तारीख हो गई है, शनिवार है ना? हाँ शनिवार है। तो मैं आज समोसे बनाने जा रही हूँ। तो समोसे के लिए वैसे तो सारा ही सामान है घर पे, बस पुदीना नहीं है तो पुदीने की चटनी बनाएँगे, पुदीने और धनिए की। samosa के साथ ग्रीन चटनी बिना तो सुमित समोसे खाएँगे ही नहीं, तो उन्हीं के लिए बस पुदीना लेने जा रहे हैं। ये पास में पार्क के उस साइड जो दुकानें वहाँ मिल जाएँगी, या फिर एक सब्जी की दुकान है आगे, तो वो पूरे दिन खुली रहती है, तो वहाँ तो ज़रूर मिल जाएगा, वहाँ सारा सामान मिल जाता है। चलो अभी ले आते हैं हम पुदीना, मैं और सुमित जाके।
और पहुँच गए हम दुकान पे तो अभी ले आती हूँ मैं ख़रीद के पुदीना। और सुमित मेरे को लेके इसलिए आते हैं ताकि उनको गाड़ी से ना उतरना पड़े। वो उतर के बिल्कुल खुश नहीं होते। और भी कहीं हम जाएँगे ना और कुछ सामान लेना पड़ जाए, या तो मैं उतरूँगी गाड़ी से या मम्मी उतरेगी, तो हम दोनों ही उतरते हैं अपने।
दस रुपये खुले हैं, देखिए।
सुमित तो बिल्कुल भी नहीं उतरते, खुशी नहीं होती। गाड़ी चलवा लो कितनी भी, पर सामान बिल्कुल नहीं लेके खुश भी गाड़ी से उतर के सामान ले ले तो ऐसा नहीं करते। और घर पहुँच गई हूँ मैं और अभी लग गई हूँ मैं समोसे बनाने की तैयारी करने। और वैसे तो है ना सुमित का कई दिनों से मन कर रहा था समोसे खाने का, कई दिनों से ये कह रहे थे कि समोसे बना ले और बड़ा पाव बना ले। तो वहाँ दो दो चीज़ नहीं बनेगी, एक चीज़ बनाऊँगी बनाऊँगी क्योंकि दोनों चीज़ों में ना बहुत ज़्यादा टाइम लग जाता, पूरा दिन समोसे और बड़ा पाव बनाने में चला जाता। तो मैंने उनको पहले ही बोला था एक ही चीज़ बनाऊँगी, या समोसे बनवा लो या बड़ा पाव। बड़ा पाव तो मेरे को मम्मी को पसंद है नहीं, सुमित सुमित को खाना था, वहाँ एक खाना है, आप बाहर खाया हो क्यों इतने मेरे से टंटे करवाओ। <laughs> तो वहाँ समोसे बना दूँगी, समोसे तो हम तीनों ही खा लेते हैं। और वैसे तो सुमित ने है ना संडे को बोला था कि संडे को बना देना, क्योंकि जिम की छुट्टी होती है ना संडे को, तो बोला छुट्टी तो होएगी जिम जाना नहीं तो cheat day बना लूँगा उस दिन। पर संडे को मेरा और मम्मी का है फास्ट, और फास्ट के दिन समोसे बनेंगे तो भाई खाए बिना रहा नहीं जाएगा। तो वहाँ फास्ट वाले दिन तो ऐसी ऐसी चीज़ें बिल्कुल नहीं बनाऊँगी, तो इसलिए मैं शनिवार को ही बनवा बना रही हूँ।
और समोसे बनाने के लिए है ना पहले तो मैंने आते ही आलू उबलने रखे हैं, ताकि जब तक आलू उबलेंगे तब तक मैं और काम निपटा लूँगी अपने, क्योंकि आलू ठंडे होने में भी टाइम लगेगा ना। तो जब तक वो उबलेंगे ठंडे होएँगे तब तक मैं चटनी बना लेती हूँ ग्रीन वाली, और आटा भी गूँथ लेती हूँ। तो पहले मैं चटनी बना रही हूँ पुदीने और धनिए की। तो जो पुदीना लाई थी मैंने उसको तोड़ लिया है, अच्छे से साफ़ सुथरा धो लिया है और फिर मैंने मिक्सी जार में डाल दिया है और धनिया भी डाला है। और जो अपने बुगड़े होते हैं ना चने भुने हुए, तो वो डाल दिए हैं थोड़े से बिना उनके छिलकों के। और उसके बाद मैंने डाली है दो लहसुन की कलियाँ, लहसुन मोटे मोटे थे ना तो दो कलियाँ काफ़ी हैं, और दस बारह मिर्ची डाल दी हैं क्योंकि तीखी चटनी पसंद है सुमित को, तो वो तो अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल लो। और उसके बाद फिर नमक डाला, जीरा पाउडर, काली मिर्ची का पाउडर और आधे नींबू का रस डाला है। तो ये सारी चीज़ें डाल के और फिर मैंने पीस लिया है, थोड़ा सा पानी ऐड करके और तब पीसा था।
तो पतली पतली चटनी बनाई है, क्योंकि समोसों के साथ पतली पतली चटनी खाते हैं ना, तो चटनी बना के रेडी कर दी है। और अभी मैं गूँथूँगी आटा समोसे बनाने के लिए। तो मैंने मैदे का जो डिब्बा है वो निकाल लिया है और अभी इसमें मतलब ऐसे नाप के नहीं डालना मैदा, ऐसे ही डाल लिया मैं, बारह चौदह दस बारह समोसे बन जाएं। तो इतना आटा लिया है मैंने। और आटे में डाल लिया है मैंने नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग, और फिर थोड़ी सी अजवाइन डाल दिया हाथों से क्रश करके, और बस इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिला लिया है। और अभी मैं डालने लग गई हूँ मोम। तो मोम के बिना तो समोसे कुरकुरे भुरभुरे बनेंगे ही नहीं। और मैंने है ना यहाँ घी का यूज़ किया, तेल का नहीं किया, क्योंकि घी से है ना और भी अच्छे भुरभुरे भुरभुरे समोसे बनते हैं। तो यहाँ दो तीन चम्मच घी डाला और घी को अच्छे से आटे में है ना मिला लिया बिल्कुल हाथों से मसल मसल के, और तब मैंने इसको मिलाया है घी को। और यहाँ मेरे आलू भी उबल गए थे तो ये मैंने उतार लिए हैं। तो ये आलू बीच में ही आटा छोड़ के और मैं प्लेट में निकालने लगी, ताकि जब तक मैं आटा गूँथूँगी तो ये ठंडे हो जाएं, फिर छीलने में आसानी रहेगी, ठंडे नहीं तो फिर हाथ जलेंगे। और फिर से लग गई हूँ मैं आटा गूँथने। <laughs> तो यहाँ पर मैंने थोड़ा थोड़ा पानी डाल के और बिल्कुल सख्त डो लगाया है, मतलब जितना टाइट डो को बनाएंगे ना तो उतने ही अच्छे समोसे बनेंगे, मतलब भुरभुरे बनेंगे, मतलब चिड़े चिड़े बन जाते हैं अगर पतला आटा बनाते हैं। तो यहाँ बिल्कुल समोसों के लिए ना सख्त डो लगाना पड़ता है। तो बस आटा गूँथ गया है और मैंने ढक के रख दिया है इसको रेस्ट होने के लिए थोड़ी देर के लिए। और जब तक ये रेस्ट करता है तब तक अपने समोसे का जो मसाला है, स्टफिंग है, वो तैयार कर लेते हैं। तो यहाँ आलू भी ठंडे हो गए थे, बस इनको छील लेती हूँ मैं।
सूरजमुखी है ये
पता नहीं क्या है, केरा के की बनाई जा। आज सुमित ये तीनों तरह की चाय मिला के, मतलब टी मिला के, एक हर्बल टी मिला के तीनों तरह की, और तब खुशबू भी अच्छी आ रही है।
देख खुशबू देख इसकी।
तब ये हमारे लिए चाय बना रही है। देखो तीनों तरह की डाल दी। ये वाली दिखा, ये वाली कौन सी है, और एक ये वाली दिखा, इसको भी ब्लू, ब्लू टी, और एक वो वाली, ये तीनों तरह की मिला के और तब हमारे लिए तीनों के हम्म सही है, बना लो।
देख इसकी और तगड़ी है।
तो हमारे तीनों के लिए टी बनाई जा रही है, वो भी हर्बल टी। <laughs> और मैं लगी हुई हूँ समोसे बनाने में, आलू छील दिए हैं मैंने, और यहाँ पे किशमिश और मटर भिगो के रख दी है। बन गई हमारी हर्बल टी तीनों की। कुछ अन्नी वन्नी भी डालोगे इसमें?
हाँ डाल दिया नहीं।
Kavita के भी है।
हम्म।
अच्छा, और मेरे भी
तीनों मिलाई हैं।
हम्म।
हम्म। <laughs> तीनों मिला के पी लो आप सब भी।
क्या हुआ है इसका नहीं तो बता दे।
बस नुए पी जाओ बिना कुछ।
कुछ तो फ़ायदे होते होंगे पतला कर रहा है मोटा कर रहा है के कर रहा है यह भी है।
मोटा कर
ना ये
यो के है?
या तो मेथी।
चलो कम ऑन
यो तेरा नहीं है यो मग्गा।
वो है इसका तो।
अरे बराबर है सबका।
यो तू पिया कर इसमें।
मैं तो इसमें पिया करूँ।
वो है सुमित का ये तो फालतू का है मैं पी लूँगी।
फालतू का है?
मतलब दूध पिया कर इसमें।
मैं फालतू का Kavita का है ये फालतू का है तो।
हाँ मारू कान पर Kavita का क्यों फालतू होता?
सब तो बढ़िया और सब तो बड़ा है।
<laughs> सही बात है सही बात है।
यही सही हाँ।
और समोसे बनाते बनाते थोड़ा सा ब्रेक ले लिया था, थोड़ा सा रेस्ट भी कर लिया, क्योंकि सुमित ने अभी चाय बना दी थी ना हर्बल टी, तो वो मैंने पी ली है और फिर से लग गई हूँ मैं अपने समोसे बनाने की तैयारी करने। तो अभी मैं स्टफिंग बना रही हूँ, तो आलूओं को मैंने मैश कर लिया है और स्टफिंग के लिए मैंने फ्राई पिन ले ली है, क्योंकि थोड़े से ही आलू उबाले हैं ना, थोड़े से ही समोसे बना रही तो फ्राई पिन में काम चल जाएगा। और इसमें मैंने थोड़ा सा तेल डाल लिया है और तेल में डाल दिया है मैंने काजू, और काजुओं को फ्राई करके मतलब भून के और निकाल लिया है मैंने। और फिर इसी तेल में मैंने डाल दी हरी मिर्ची, बिल्कुल बारीक बारीक काट लिया था मैंने हरी मिर्ची को। और उसके बाद फिर मैंने मटर और किशमिश डाल दी है। और मटर है ना फ्रोजन वाली है तो इनको ज़्यादा नहीं पकाना, थोड़ी देर में ही पक जाएँगी। और उसके बाद फिर मैंने मसाले डाल दिए हैं, हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर और टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक। और बस थोड़ी सी देर और पकाया था मैंने इनको, और फिर थोड़ी सी देर पका के और उसके बाद फिर मैंने डाला है गरम मसाला और सूखी मेथी। तो थोड़ा सा हाथों से मसल के और फिर मैंने सूखी मेथी को इसमें डाल दिया था, जो कसूरी मेथी होती है वो। तो सारी चीज़ें अच्छे से मिला ली हैं। और उसके बाद फिर मैंने डाल दी है मैश किए हुए आलू और इनको अब अच्छे से मिला लूँगी मसाले में। और पहले तो है ना मैं बड़ी चम्मच ले रही थी और इससे मिलाने लग गई ना तो नीचे गिरने लग गया था, अच्छे से मिल नहीं पा रहे थे क्योंकि ये फ्राई पिन अभी फुल भर गई ना, इसीलिए फिर मैंने छोटी चम्मच ले ली थी। और फिर मैंने ऐड कर दिए थे काजू जो फ्राई करके निकाले थे, तो वो ऐड करके और छोटी चम्मच से अच्छे से मिला लिया, तो स्टफिंग बन के रेडी हो गई है। और अभी अपना आटा भी चेक कर लेते हैं। और आटे को भी 20-25 मिनट के लगभग तो हो ही गई है रखे हुए, और बहुत ही मतलब नरम हो गया था, मुलायम, तो मैंने थोड़ा सा और मल लिया है इसको। और अब इसकी बना ली है लोइयाँ, तो सात लोई बनी थी, तो यह भी थोड़ी है, मैंने तोड़ तोड़ के और बना ली थी, तो सात लोइयाँ बनी है, तो सात के बन जाएँगे चौदह समोसे। और बस अब इनको बेल लेती हूँ और पूरी बड़ी रोटी बनाऊँगी, मतलब जितना ये चकला है ना उस साइज़ का बेल लूँगी मैं। मैदे का है ना वैसे बेलते टाइम थोड़ी दिक्कत तो आती है, जब भी हम बेलने लगते हैं ना तो ये सिकुड़ता जाता है बार बार। और बस बेल लिया है मैंने इसको, और अब इसको है ना मैं बीच से काट दूँगी और बीच से काट के इसको एक प्लेट ले ली है, इसमें लगाती रहूँगी। और मैंने है ना ऊपर तेल लगाया, जैसे एक दूसरे के ऊपर रखूँगी ना मैं ये, तो ये चिपके ना, तो इसलिए तेल लगाते हुए मैंने सारे ही ऐसे ही बेल लिए।
देखो सारी ये रोटी समोसों के लिए बेल दी है मैंने और लगा दी है।
अभी मसाला भर देती हूँ, समोसे बना देती हूँ मतलब।
और अभी है ना फटाफट समोसे बना देती हूँ। तो ये एक एक उठा रही हूँ मैं और इन पे है ना जैसे ये पानी ले लिया है मैंने कटोरी में तो पानी लगा लिया है एक साइड और फिर इसको ऐसे कोन ही बना लेते हैं ना तो ऐसे बना दिया है और फिर इस कोन में भर दी है स्टफिंग और फिर पानी लगा के चारों तरफ और इसको बंद कर दिया है। तो ऐसे ही करके मैंने सारे समोसे बना लिए थे। एक बार मैं आपको अच्छे से दिखाऊंगी पास से, ये दूर से आपको कम दिख रहा होगा तो मैंने कैसे समोसे तैयार किए हैं। तो ये देखो ऐसे एक साइड में पानी लगाया और इसकी ये ऐसे कोन सी बनाई और इसको है ना अच्छे से दबा के चिपका दिया। तो पानी लगाने से आराम से चिपक जाता है। और बस अब इसमें भर ली है स्टफिंग। तो दोनों उंगली और अंगूठे के बीच में दे के इसको और फिर इसमें स्टफिंग भरते हैं ना तो आराम से भर जाती है। और फिर चारों तरफ पानी लगा लिया है और फिर इसको है ना थोड़ा सा एक साइड से मोड़ के और बस पूरे को चिपका देंगे अच्छे से। बस चिपक गया है ये देखो और samosa बन के रेडी हो गया है। तो आसान है ये samosa बनाना भी, देखो कितना सुंदर बना है ना। तो बस ऐसे ही करके मैंने सारे समोसे बना के रेडी कर दिए हैं। और है ना बस बारह ही समोसे बने हैं। वैसे पट्टियाँ तो चौदह समोसों की थी, लेकिन दो पट्टियाँ बच गई हैं तो मैं इनकी मटरी काट दूँगी, क्योंकि है ना स्टफिंग थोड़ी थी, बारह में भी मैंने थोड़ी थोड़ी भरी है, अगर ज़्यादा भरती तो दस ही बनते। तो पट्टियों की मैं मटरी बना दूँगी। और अभी इन समोसों को मैं रख देती हूँ फ्रिज में दस पंद्रह मिनट के लिए। तो दस पंद्रह मिनट हो गई हैं तो अभी मैंने फ्रिज से निकाल लिए हैं। फ्रिज में रखने से है ना फिर जैसे थोड़े ठंडे हो जाते हैं और ठंडे समोसे फिर हम तेल में डालते हैं ना तो वो अच्छे से फूल के आते हैं। तो मैंने इसलिए थोड़ी देर फ्रिज में रख दिए थे। और बस अभी तेल है ना गर्म हो गया, सही गर्म हो गया ना तब मैंने ये समोसे डाले थे, मतलब फुल गैस कर रखी थी तब डाले थे। और फिर समोसे डाल के फिर मैंने मीडियम गैस कर दी है और बस मीडियम गैस में ही इनको पकाती रहूँगी। तो धीरे धीरे पकेंगे ना तो अंदर तक पक जाएंगे और अच्छे मतलब कुरकुरे से हो जाएंगे। तो मीडियम गैस करके ही पकाए हैं, स्टार्टिंग में फुल गैस थी फिर मीडियम कर दी थी। तो एक बार के समोसे बन के तैयार हो गए हैं। ये देखो कितने बढ़िया बने हैं ना, सुनहरे सुनहरे, जितने मतलब सुनहरे कलर के हो गए तब तक मैंने इनको पकाया है। और बस ऐसे ही करके मैं सारे समोसे रेडी कर दूँगी। अभी दूसरी बार के मैंने डाल दिए हैं, ज़्यादा तो है नहीं, चार चार एक बार में आने थे तो तीन बार में सारे ही समोसे बन गए थे। ये देखो सारे समोसे बन गए हैं। और अभी लास्ट वाली जो घानी थी ना तो मैंने इसमें ये मटरी भी डाल दी है। जब मतलब ये समोसे आधे पक गए ना तब मैंने मटरी डाली है, नहीं तो ये मटरी जल जाती, क्योंकि मटरी जल्दी हो जाती है और समोसे थोड़ा टाइम लेते हैं। तो जब आधे से ज़्यादा पक गए ना तब मैंने ये डाली थी। और बस अभी समोसे भी बन गए, मटरी भी बन गई। आ जाओ आप सब भी खा लो, रेडी हो गए हैं। बस अभी प्लेट लगा देती हूँ। और मैं पहले है ना मम्मी की प्लेट लगा रही हूँ, तो मैंने पहले प्लेट में एक ही samosa रखा था, क्योंकि मम्मी जब बाहर से समोसे आते हैं तो एक ही खाती है। लेकिन फिर मैंने दो रख दिए और फिर हमने, मैंने और मम्मी ने तीन तीन समोसे खाए। तो घर के समोसे ज़्यादा ही खाए जाते हैं, टेस्टी भी इतने होते हैं ना, आपका भी खाने का मन कर गया होगा। और ये देखो कितने भुरभुरे भुरभुरे बने हैं ना, आराम से कितने अच्छे से टूट रहे हैं। तो आ जाओ आप सब भी खा लो गर्मा गर्म समोसे।
लो मैं खा लो समोसे।
बन गए। <laughs> मम्मी अपनी वाल रेडी करने लग रही है, सितारे पितारे लगाने लग
देखो इसके बाद न्यू वेल तैयार करूँ मैं,
इनका तो बहुत जमा जमा वाली करो
है ना, सुंदर लगेगी इस पे गोटा वोटा लगने के बाद।
हाँ, या तो ज्यादा ही चमकेगी।
ब्याह में चमका लेंगे।
<laughs> समोसे खा के बताओ कैसे बन रहे। खा लो आप सब भी टेस्टी टेस्टी गर्मा गर्म समोसे। <laughs> कुरारे कुरारे भुरभुरे भुरभुरे।
हाँ, फ्रिज में रखने से ना ये सही कुरारे कुरारे हो रही।
और समोसे बनाने खाने के बाद किचन बर्तन सब साफ़ करके अभी लग गई हूँ मैं कपड़े धोने। तो समोसे बनाने से पहले ही मैंने ये फूलझड़ी, बिंदरवाल, फूलों की लड़ी, ये सारी चीज़ें भिगो दी थी। और जो हाथ से धोने वाले कपड़े हैं वो भिगो दिए थे। तो काफ़ी देर हो गई इनको भीगे हुए। और मशीन भी लगाई थी तो मशीन के तो धुल गए हैं, वो मम्मी ने सुखा दिए थे। बस अभी यही धोने बाकी हैं तो इनको भी धो लेती हूँ फटाफट। और अभी दिवाली आने वाली है ना, तो मैंने सोचा ये भी आज सारी चीज़ें धो के रख ही देती हूँ, क्योंकि दो तीन दिन तो इनको सूखने में लगेगा और फिर ये टांगनी भी है, तो इसलिए आज ही धो देती हूँ सारी।
मैं तो अभी ना पार्क में गई थी और बस एक ही राउंड लगा के आई, क्योंकि इतना पोल्यूशन हो रखा, दो तीन दिन से तो धूप भी नहीं निकली है गुड़गांव दिल्ली में, इतना पोल्यूशन हो रखा, सांस लेना मुश्किल हो गया। एक राउंड भी मुश्किल से लगाया था, गला भर गया और सांस नहीं आ रहे, सांस चढ़ रहे थे और हल्का हल्का सिर में भी दर्द हो गया, तो इतना पोल्यूशन हो रखा है। तो जब तक बारिश नहीं होती ना तब तक पार्क जाने का कोई फ़ायदा नहीं, क्योंकि अभी तो पोल्यूशन और बढ़ेगा दिवाली पे। तो मैं तो एक ही राउंड लगा के आ गई, अब नहीं जाऊँगी। और अभी गर्मा गर्म पानी पीऊँगी ताकि जो गला में अजीब सा हो गया वो ठीक हो जाएगा। बस अभी थोड़ी देर में लगूंगी खाना बनाने और इस व्लॉग का भी यहीं एंड कर लेते हैं और मिलते हैं आगे एक और नए व्लॉग में। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर। वीडियो देखते रहना और पसंद आए तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कर देना।